आपका किसी के साथ में अनप्रोटेक्टेड सेक्सुअल इंटरकोर्स हो गया या आपका उसके ब्लड के साथ में कांटेक्ट हो गया, अब आपको डर है कि कहीं आप HIV पॉजिटिव तो नहीं हो जाएंगे और आपको क्या करना चाहिए। इस सिचुएशन में आपके दिमाग में हजारों सवाल आते हैं और आज इस वीडियो में मैं HIV और उसके टेस्ट से रिलेटेड आपके सारे सवालों का जवाब दूंगी। कौन सा टेस्ट कराना है, कब कराना है, कहाँ जाना है, रिजल्ट कैसे पढ़ते हैं, पॉजिटिव आएगा तो क्या करना है, नेगेटिव आएगा तो क्या करना है, सारी जानकारी मैं आपको दूंगी। तो सबसे पहले तो आप यही सोचते होंगे कि कहीं मुझे HIV तो नहीं हो गया, क्या मुझे टेस्ट कराना चाहिए? बिल्कुल आपको टेस्ट कराना चाहिए। अगर आपके दिमाग में डाउट है थोड़ा भी तो आप ज़रूर टेस्ट कराएं, स्पेशली वो लोग जो हाई रिस्क में आते हैं। कौन से हैं वो लोग? मल्टीपल सेक्सुअल पार्टनर्स हैं, आप कमर्शियल सेक्स वर्कर्स के साथ जाते हैं, आप male to male sexual contact रखते हैं, आपके आपके जो भी पार्टनर है अगर वो अननोन है और उनके जेनाइटल एरिया में अल्सर्स हैं, आप आईवी ड्रग का अब्यूज़ करते हैं, सेम इंजेक्शन या नीडल शेयर करते हैं, तो आपको टेस्ट ज़रूर कराना चाहिए क्योंकि आप ज़्यादा खतरे में हैं। मैक्सिमम लोग ये सोचते हैं कि जब HIV का कोई इलाज ही नहीं है तो मैं टेस्ट क्यों करवाऊँ। आपको टेस्ट करवाना है क्योंकि अगर आपका टेस्ट नेगेटिव आता है तो आपको रिलीफ मिलेगा और आपका एक स्ट्रेस कम होगा, और अगर आपका टेस्ट पॉजिटिव आता है तो आपको HIV की दवाइयाँ दी जाएंगी जो आपको पूरी ज़िंदगी एक नॉर्मल इंसान की तरह बिना किसी बीमारी के जीने में मदद करेंगी। क्यों? क्योंकि अगर आपका टेस्ट पॉजिटिव था, आपने दवाइयाँ नहीं ली या फिर आपको पता नहीं चला कि आपका टेस्ट पॉजिटिव था, तो धीरे धीरे वायरस आपकी इम्यूनिटी कमज़ोर कर देगा और वो इतनी कमज़ोर कर देगा कि आपको एड्स जैसी खतरनाक बीमारी हो जाएगी। इसीलिए स्वस्थ ज़िंदगी जीने के लिए टेस्ट कराएं, पॉजिटिव आता है तो अपनी दवाइयाँ लें और एक नॉर्मल ज़िंदगी जिएं। ठीक है, मैं टेस्ट कराने के लिए तैयार हो गया हूँ, हो गई हूँ, तो अब मैं ये टेस्ट कराने कहाँ जाऊँ? आप HIV का टेस्ट कहीं भी करा सकते हैं। इसके दो टेस्ट होते हैं, एक स्क्रीनिंग और एक कंफर्मेटरी टेस्ट। स्क्रीनिंग टेस्ट गांव में या फिर प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में होने वाले पीएचसी से लेकर के टर्सरी केयर मेडिकल कॉलेज तक कहीं भी होता है, आप कहीं भी करा लें। प्राइवेट हॉस्पिटल्स में भी होता है, लैब्स में भी होता है, सरकारी हॉस्पिटल्स में भी होता है, कहीं भी होता है। कंफर्मेटरी टेस्ट के लिए हमारी सरकार ने एक प्रॉपर आईसीटीसी सेंटर्स बनाए हैं। आईसीटीसी मतलब integrated counselling and testing centres. ये सेंटर हमारे गवर्नमेंट के एक नेशनल एड्स कंट्रोल प्रोग्राम के अंदर आते हैं, जिनका ध्येय प्राइमरी एम ही HIV की टेस्टिंग करना है, इसको कंट्रोल करना है और इसको ट्रीट करना है। तो ये ICTC centre dedicatedly HIV testing के लिए ही बने हैं। इसमें फ्री ऑफ कॉस्ट टेस्टिंग होती है, सिर्फ टेस्टिंग नहीं होती, इसमें आपकी काउंसलिंग भी होती है, ज़रूरत पड़ने में आपको दवाइयाँ दी जाती हैं, अगर टेस्ट रिपीट करने की ज़रूरत है तो वो टेस्ट रिपीट भी करे जाते हैं। और ये ICTC centre CSC level मतलब कस्बे के लेवल से लेकर के ऊपर तक शहरों में हर जगह पे होते हैं। तो आपके आसपास कौन सा आईसीटीसी सेंटर है आप उसको चेक करें, वहाँ पे जाएँ और बिना किसी शुल्क दिए निःशुल्क सारी जांचें कराएं। अब एक और सवाल आपके दिमाग में आ रहा होगा कि क्या मैं डायरेक्टली जा सकता हूँ टेस्ट कराने या मुझे किसी डॉक्टर से लिखाने की ज़रूरत है।
तो टेस्ट दो तरीके के होते हैं, एक जिसमें हम खुद जाते हैं और जा कर के बोलते हैं कि हमारा टेस्ट कर दीजिए और कोई भी आपको टेस्ट करने के लिए मना नहीं करेगा, वो आपका टेस्ट ज़रूर करेंगे। और दूसरे वो लोग होते हैं जिन्हें किसी कारणवश डॉक्टर भेजता है, तो अगर आप खुद जाना चाहते हैं तो आप खुद जाके अपना टेस्ट करा सकते हैं। लोगों के मन में एक और डर होता है कि मैं टेस्ट कराने जाऊंगा या जाऊंगी तो वहाँ पे लोग मेरे साथ मिसबिहेव तो नहीं करेंगे, मुझे गलत नज़रों से तो नहीं देखेंगे। तो मैं आपको बता दूं कि ये जो आईसीटीसी सेंटर्स हैं स्पेशली, इसमें पहले आपकी एक प्री टेस्ट काउंसलिंग होगी, मतलब आपको एक कमरे में अकेले बैठा करके डॉक्टर के साथ में ये समझाया जाएगा कि क्या-क्या HIV के रिस्क होते हैं, आपके सवालों के जवाब दिए जाएंगे और आपको हर तरीके से कंफर्टेबल रखने की कोशिश की जाएगी। आपके दिमाग में जो भी सवाल होगा वो आप उनसे पूछ सकते हैं। इसके बाद में आपकी टेस्ट होने के बाद में एक पोस्ट टेस्ट काउंसलिंग भी होती है, उसमें भी आपको अकेले कमरे में आपकी पूरी प्राइवेसी का ध्यान रखते हुए आपका टेस्ट का रिजल्ट बताया जाता है, आपके हर पॉसिबल सवाल का जवाब दिया जाता है। और ये जो सेंटर्स हैं ये डेडिकेटली बने ही इसलिए हैं कि वो सारे लोग जो किसी वजह से हेजिटेट करते हैं और पहुंच ही नहीं पाते वो वहाँ पहुँचे, अपनी जांचें कराएं और जो भी उसके बाद में रिक्वायर्ड स्टेप्स हैं वो लें। चलिए, आप आईसीटीसी सेंटर या HIV के टेस्टिंग सेंटर तक पहुंच गए। अब आपको लग रहा है कि मुझे टेस्ट कराने की ज़रूरत नहीं है, मुझे नहीं कराना, तो कहीं कोई कंपल्सन या ज़बरदस्ती तो नहीं हो जाएगी आपको टेस्ट कराने की? बिल्कुल भी नहीं। जब तक आप खुद कंसेंट नहीं दोगे, मतलब जब तक आप खुद साइन करके या थंब इम्प्रेशन के साथ ये बात नहीं श्योर करोगे कि मैं टेस्ट कराना चाहता हूँ, चाहती हूँ, तब तक आपका टेस्ट नहीं हो सकता। एक और डर सबके मन में होता है कि किसी और को तो नहीं पता चल जाएगा कि मैं टेस्ट कराने आया था, आई थी, या फिर मेरे टेस्ट का रिजल्ट क्या आया। तो जो भी HIV testing होती है वो पूरी कॉन्फिडेंशियल होती है। आप आए हो, आपका टेस्ट हुआ है, इसके बारे में किसी को कोई जानकारी नहीं पता चलती। और इसका जो रिज़ल्ट है वो भी आपको अकेले में सिर्फ उसको जिसका टेस्ट हुआ है उसे ही हैंड ओवर किया जाता है, बल्कि उसे बैठा के बताया जाता है और उसकी काउंसलिंग की जाती है। ये रिज़ल्ट आपके HIV test का पॉजिटिव हो या नेगेटिव हो, कुछ भी हो, कहीं भी डिस्क्लोज़ नहीं किया जाता। आपके अलावा कभी किसी को पता नहीं चलेगा कि आपने टेस्ट कराया और आपका क्या रिज़ल्ट आया है। एक और कॉमन डाउट रहता है सबके दिमाग में कि मेरा टेस्ट एक बार नेगेटिव आ गया तो क्या मुझे बार-बार टेस्ट कराना पड़ेगा? तो देखिए, आप जिस दिन HIV इन्फेक्शन के कांटेक्ट में आए हो उस दिन से आपका टेस्ट पॉजिटिव आने में पंद्रह दिन से लेकर के तीन महीने तक का टाइम लगता है। तो तीन महीना वो समय है जिसे हम विंडो पीरियड कहते हैं, जिसके बीच में टेस्ट नेगेटिव आ सकता है। तो अगर आपने पहला टेस्ट तीन महीने के पहले कराया है तो आपको तीन महीने बाद दूसरा टेस्ट रिपीट कराना चाहिए। अगर वो वाला टेस्ट भी नेगेटिव आ जाता है तो ये बात की श्योरिटी हो जाती है कि आपको HIV इन्फेक्शन नहीं है। इसे हम विंडो पीरियड कहते हैं। विंडो पीरियड मतलब आपको उस इन्फेक्शन के कॉन्टैक्ट में आने से लेकर के टेस्ट पॉजिटिव आने तक में कितना टाइम लगता है, जिसका मैक्सिमम ड्यूरेशन तीन महीने है।
अब आपने HIV का टेस्ट करा लिया और आपका पहला टेस्ट पॉजिटिव आ गया, तो क्या आप HIV पॉजिटिव हो गए? देखिए, मैक्सिमम जगह पे पहला टेस्ट स्क्रीनिंग टेस्ट होता है, जो कि एक रैपिड कार्ड टेस्ट होता है। अगर वो पॉजिटिव आया तो हम उसे HIV पॉजिटिव नहीं कहते। उस स्क्रीनिंग टेस्ट के बाद में कन्फर्मेटरी टेस्ट किए जाते हैं। वो स्क्रीनिंग टेस्ट का रिजल्ट अपने आप कन्फर्मेशन के लिए ICTC लैब में भेज दिया जाता है। अब लैब आपको ये बोलने के पहले कि आप HIV पॉजिटिव हो कई टेस्ट करती है। अगर आपको HIV के सिम्टम्स नहीं है तो वो तीन अलग-अलग टेस्ट करेगी जो अलग-अलग टेक्नोलॉजी पे बेस्ड होंगे, और जब वो तीनों टेस्ट पॉजिटिव आ जाएंगे तभी वो आपको कन्फर्मेटरी HIV पॉजिटिव बोलेंगे, अदरवाइज वो नहीं बोलेंगे। और अगर आपको HIV के सिम्टम्स आ रहे हैं तो वो मिनिमम दो टेस्ट करेंगे जो अलग-अलग प्रिंसिपल या टेक्नोलॉजी पे बेस्ड हैं, और वो दोनों पॉजिटिव आने पर ही पॉजिटिव बोलेंगे। तो अगर आपका HIV स्क्रीनिंग हुआ है और वो पॉजिटिव आया है तो ज़रूरी नहीं कि आप पॉजिटिव हो, कन्फर्मेटरी टेस्ट के बाद ही ये पता चलता है। बहुत सारे लोग ये भी सोचते हैं कि कौन सा टेस्ट बेस्ट है जो ये बता देगा कि हाँ मैं बिल्कुल HIV पॉजिटिव या नेगेटिव हो गया हूँ। तो मैं आपको बता दूं कि जो स्क्रीनिंग टेस्ट हम करते हैं नॉर्मली, जो पहला टेस्ट आपका कराया जाता है, अगर वो नेगेटिव आ गया है और आपको एक्सपोजर के तीन महीने से ज़्यादा हो चुके हैं तो आप HIV नेगेटिव हो, आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। जब वो टेस्ट पॉजिटिव आता है उसके बाद ही लैब कंफर्मेशन के लिए बाकी टेस्ट करते हैं, जिसमें से हमारा 4th generation test जिसमें एंटीजन एंटीबॉडी डिटेक्शन किया जाता है वो बेस्ट टेस्ट है। और कोई भी रिजल्ट कंफर्म करने से पहले आपका ये टेस्ट ज़रूर करता है, चाहे वो गवर्नमेंट लैब हो या प्राइवेट लैब हो। तो आपको चिंता नहीं करनी है। अगर आपका स्क्रीनिंग नेगेटिव है तो आपको रिलैक्स करना है, और अगर पॉजिटिव है तो वो अपने आप आपको बेस्ट टेस्ट लगा के ही बताएंगे कि आपका रिजल्ट पॉजिटिव है, वो भी कम से कम दो और तीन डिफरेंट प्रिंसिपल्स को यूज़ करता हुआ टेस्ट। सबसे डरावनी और ख़तरनाक बात जिससे हम सब डरते हैं कि अगर हमारा HIV का टेस्ट का कंफर्मेशन हो गया और वो पॉजिटिव आ गया तो अब हम क्या करेंगे। देखिए, एक्सेप्ट करने में टाइम लगता है, ये बहुत ही परेशान करने वाली बात भी होती है जब किसी का HIV का कंफर्मेशन पॉजिटिव आ जाता है। तो अगर आपका टेस्ट पॉजिटिव आता है तो आपको टेस्ट का रिजल्ट बताने से पहले आपकी प्रॉपर पोस्ट टेस्ट काउंसलिंग होती है, जिसमें आपके दिमाग में चलने वाले हर एक पॉसिबल सवाल का जवाब दिया जाता है। ICTC सेंटर्स में आपके इन सारे सवालों का जवाब देने के बाद में आपको ART सेंटर रेफर किया जाता है। ART क्या होता है? ART सेंटर में आपको HIV के लिए दवाइयाँ दी जाती हैं। ये सारी दवाइयाँ सरकार की तरफ से फ्री ऑफ कॉस्ट होती हैं, बस आपको जाना होता है, लेना होता है और उनसे कॉन्टैक्ट बना के रखना होता है। और वो सिर्फ आपको दवाइयाँ नहीं देते, वो आपकी काउंसलिंग भी करते हैं, आपकी मेंटल हेल्थ का ध्यान रखते हैं, आपकी पार्टनर की भी स्क्रीनिंग करते हैं, आपके पार्टनर का भी ध्यान रखते हैं, और इसके अलावा कौन-कौन से पॉसिबल इन्फेक्शंस आपको हो सकते हैं उन सब के लिए आपकी जांचें कराते हैं, आपके बाकी सारे ऑर्गन फंक्शंस की जांचें कराते हैं, और आपको उनके पास आने और लगातार दवाइयाँ लेने के लिए भी वो आपको मोटिवेट करते रहते हैं।
और सबसे अच्छी बात यह है कि अगर आप एच आई वी पॉजिटिव आ भी गए और आप अपनी दवाइयाँ टाइमली लेते हो और अपने सेंटर पे विज़िट करते रहते हो तो आप एक एब्सोल्युटली नॉर्मल लाइफ जीते हो, बिल्कुल नॉर्मल नॉर्मल लोगों की तरह। ना तो आपके शरीर को उससे कुछ हार्म होता है और अगर आपके शरीर में अच्छे से आप एच आई वी को कंट्रोल कर रहे हो दवाइयाँ लेके, तो वो इन्फेक्शन आप अपने पार्टनर को भी नहीं फैलाते। तो अगर स्टेटस पॉजिटिव आ जाता है तो घबराएं नहीं, अपना जो भी फॉलोअप सेंटर है, आई सी टी सी सेंटर, उसको फॉलो करें, उनकी दी गई एडवाइस फॉलो करें और एक नॉर्मल ज़िंदगी जिएं। आप टेस्ट कराने गए थे तो आपके दिमाग में ये भी चलता है कि क्या ये ज़रूरी है कि मैं अपने पार्टनर को बताऊं। देखिए, आपकी इच्छा है कि आप अपने पार्टनर को बताना चाहते हैं या नहीं बताना चाहते, लेकिन अगर आपका टेस्ट पॉजिटिव आ गया तो क्या अब आपको अपने पार्टनर को बताना चाहिए? ये सवाल भी बहुत सारे लोगों के मन में चलता है। तो आपको अपने पार्टनर को बताना चाहिए अगर आप उसके साथ कांटेक्ट में हो और अगर आपको लगता है कि आपकी वजह से उनको इन्फेक्शन का रिस्क है तो बिल्कुल आपको डिस्क्लोज़ करना चाहिए। साथ में अपने पार्टनर के साथ कोई भी सेक्सुअल कांटेक्ट करने से पहले आपको बैरियर डिवाइस, मेल या फीमेल कॉन्डोम ज़रूर यूज़ करना चाहिए ताकि एटलीस्ट आपका इन्फेक्शन आपके पार्टनर को ना पहुंचे। साथ में आप जिस आई सी सी टी सेंटर में अपनी काउंसलिंग या ट्रीटमेंट के लिए जाते हो वो भी आपको इस बात के लिए बार-बार समझाएंगे कि आप अपने पार्टनर को लाइए, अपने पार्टनर की भी जांच कराइए और अपने पार्टनर को बताइए ताकि आप दोनों एक ट्रस्टफुल लाइफ जिएं, किसी तरीके की कोई गिल्ट, कोई दबाव या कोई टेंशन अपने दिमाग में ना रखें। इसलिए ज़रूरी है कि आप अपने पार्टनर को एटलीस्ट बताओ, उसे भी इन्वॉल्व करो ताकि आप एक दूसरे का सपोर्ट बन सकें। एक हमारी सोसाइटी में बड़ा कॉमन सा डर है कि मैं एच आई वी पॉजिटिव हो गया, हो गई, अब लोगों को किसी तरीके से पता लग गया कि आप एच आई वी पॉजिटिव हो गए हो तो आपकी नौकरी चली जाएगी, बच्चों की स्कूलिंग का लॉस हो जाएगा या फिर लोग आपको डिस्क्रिमिनेट करेंगे। तो मैं आपको बता दूं कि सबसे पहली बात कि जब तक आप नहीं चाहोगे आपका एच आई वी स्टेटस किसी को डिस्क्लोज़ हो ही नहीं सकता, क्योंकि सब कुछ बहुत कॉन्फिडेंशियल होता है। लेकिन अगर किसी को डिस्क्लोज़ हो जाता है तो हमारे H I V AIDS two thousand seventeen act के अंदर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के बहुत स्ट्रिक्ट रूल्स और गाइडलाइन है। आप चाहो तो इनको जाके नेट पे सर्च कर सकते हो, आपको यूट्यूब में भी सरकार के बनाए हुए वीडियोस मिल जाएंगे जिसमें वो आपके सारे अधिकारों के बारे में बात करेंगे। ना तो आपकी नौकरी जा सकती है, ना आपको कोई डिस्क्रिमिनेट कर सकता है, ना बच्चों की स्कूलिंग का लॉस हो सकता है। तो इस बात की भी चिंता नहीं करें। ज़्यादा जानकारी के लिए आप सरकारी रूल्स रेगुलेशन पढ़ें। National AIDS control programme N A C P का भी अपना एक यूट्यूब चैनल है जो उसमें आपको एड्स से रिलेटेड और एच आई वी से रिलेटेड सारी जानकारी देते हैं। एक और सवाल जो मैक्सिमम लोगों के दिमाग में चलता है कि अब मैं एच आई वी पॉजिटिव हो गया, हो गई, तो अब मैं कितने साल जीऊँगा। मैंने पहले इस बात का जवाब दे दिया है कि अगर आप दवाइयाँ लेते हैं जिन्हें हम ए आर टी कहते हैं, एंटी रेट्रोवायरल ट्रीटमेंट, तो आप एक बिल्कुल उतनी ही नॉर्मल लाइफ जिएंगे जितनी normal life H I V negative person जीता है।
तो HIV पॉजिटिव आने पर दवाइयाँ लेना और अपना टेस्ट करा के अपना स्टेटस कंफर्म करना, ये दोनों बातें ज़्यादा ज़रूरी है। और सबसे ख़तरनाक बात ये होती है कि आपने टेस्ट ही नहीं कराया, आपको पता ही नहीं चला कि आप पॉजिटिव थे और आप पॉजिटिव थे और आपको धीरे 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 इस बीमारी ने अपनी गिरफ्त में ले लिया और अब आपको अजीबो-गरीब सिम्टम्स आने लगे। तो ऐसी नौबत ना आए इसलिए ज़रूरी है कि HIV की टेस्टिंग ज़रूर कराएं। उम्मीद है कि मैंने आपके सारे सवालों का जवाब दे दिया है, लेकिन अभी भी कुछ सवाल हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछें। अभी भी हमारी सीरीज़ में और वीडियोस आने बाकी हैं, अगर कुछ मिस होता है तो मैं अपने आगे आने वाले वीडियोस में कवर करूंगी। आप सभी स्वस्थ रहें, खुश रहें और रोज़ 20 मिनट ब्रिस्क वॉक ज़रूर करें।